आपके Android की डवाइस को रूट करने के लिए बहुत सारे options available है A-Patch के बारे में कुछ नहीं पहले मैंने आपके साथ बात शेयर करी थी तो अब इसका जो light version है वो available है इसमें क्या difference है सबसे पहले इसके बारे में थोड़ी से यहां पर बात करेंगे installation के बारे में की कैसे install करने उसके बाद बाकी सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे आपको इसे as an apk file install करने उसके बाद आप चलेंगे इस apatch light वाले app में यहां पर आपको एक option देखने मुल रहा होगा name से patch आपको इसे select करने और आपको अपने device में for example जैसे आप मैं आपर MIUI-based एक modded room यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें मुझे boot image देखने को मिलेगा मुझे उसको select करना है उसके बाद आप देखें यह जो है वो patch हो जाएगा और इसे जो steps है वैसे मैं इसको पर इंग्लिश में वीडियो बनाया हूँ अगर आप चाहते है तो उसका जो link है वो आपको description में देखने को मिल जाएगा किस तरह से आपको से install करना है process बिल्कुल same है जैसे अपने normal A patch को install किया तो उसी तरह से आपको इसको install करना है उसके बाद जब आप इसे चलेंगे custom recovery में वहाँ पर चलने के बाद आपको install image पे click करना है और इस boot image को as a boot image आपको select करके इसको install करने अपने device में within few seconds यह आप अपने device में install कर पाएंगर आप देखें मुझे कोई error कोई issue देखनी को नहीं मिला image is flashed successfully इसके बाद आप अपने device को reboot करेंगे और इस app को open करेंगे और यह start हो चुका है उसके बाद आपको क्या करना है आपको जो अगर आपको किसी app को install करना है आप इसको route permission grant कर सकते हैं आपने device को easily root कर पाएंगे बिना किसी issue के जब से मैंसे यूज कर रहा हूं फिलाल को issues देखने को मिले नहीं है जैसे mrepo नाम का एक app है जिसे मैंने install के है तो इसकर मैं route permission grant करूंगा settings वाले option में चलेंगे as you can see route access is granted यह officially magisk और kernel issue को definitely recommend करते हैं यह आप उसे यूज कर सकते कर आप a patch को यूज करेंगे a patch का lighter version जो मैं आप आपके साथ share करूं इसे यूज करेंगे तो भी यह चीज काम करेगी एक module भी मैं आपको install करके दिखाता हूं कि क्या यहाँ पर module काम करेगा क्योंकि module में मुझे फिलाल को issues देखने को मिले नहीं है अगर हम चलेंगे यहाँ पर modules काफी सारी modules available हैं तो वैसे जो भी modules kernel issue यहाँ फिर magisk में support करते हैं काफी सारी modules ऐसे हैं जो इसमें भी support करेंगे तो for example जैसे शमीको वाला module है अगर मैं इस पर चलो install वाले option में क्लिक करेंगे और यह automatically download होना start हो जाएगा अगर आपने mrepo को भी तक नहीं try करा हैं मैंने इसके उपर बहुत सारी videos बने हैं आप उसे check out कर सकते हैं अब देखें A patch वाले app में इसने automatically से install कर दिया directly और इसका मतलब आप देखें कोई error भी देखने को नहीं मिला तो आप इसे definitely use कर सकते हैं उसके बार में अगर आपको ज़्यादा information चाहिए तो आप मुझे नीचे comment करके बता सकते हैं मैं इसके उपर और एक detailed video एक comparison video लेके आऊँगा magisk vs kernel su vs apatch और देखेंगे किसे install करना कितना easy है या कितना नहीं है क्या complicated things है लेकिन इस तरह से आप apatch lite को भी easily install and setup कर सकते हैं अगर आपको वीडियो चलगी तो वीडियो को like सरूर कर दीजे thanks for watching and goodbye उसे ज्हाँ सफे हैं